Hello everyone, welcome to our channel Success Tree. My name is Deepak Thakur और आज हम शुरू करने जा रहे हैं हमारा industrial relation का लेक्चर नंबर फोर, जिसका कि टॉपिक है Constitutional Provisions related to Labour Law। अब आप लोगों को पता है, यहाँ अगर आपने प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन देखे तो इस टॉपिक से बड़े क्वेश्चंस आ रहे हैं, एक या दो क्वेश्चंस यहाँ से हमेशा रहते हैं। हम उन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी करेंगे एंड में। एंड uh, uh, इस लेक्चर की मैं शुरुआत करूँ उससे पहले आप लोगों के कुछ क्वेरी कंसर्न्स भी हम डिस्कस करेंगे। आप लोगों के कुछ देखो, basically because of this lockdown आप लोग भी अपने घरों में हैं and we are not also able to give you that level of support जो हम अपने स्टूडियो से रिकॉर्डिंग के समय दे सकते थे, फॉर एग्जांपल लाइव क्लासेस का, तो वो अभी हम नहीं कर पा रहे। बट मेरी कोशिश है कि आप लोगों की इंटरेक्शन फिर भी हमसे बनी रहे। उसमें सबसे पहली बात है कि जब भी आप लोगों ने वीडियो देखना है, हम आपको शेड्यूल प्रोवाइड कर देते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल पे, तो लाइव आके देखना ताकि आपके सारे क्वेरी कंसर्न जो है वो लाइव चैट में ही हम डिस्कस कर लें। एंड दूसरा, जो स्टूडेंट्स बाद में देख रहे हो उनके डाउट्स मैं अलग से इस फॉर्मेट के थ्रू ले लूंगा। जैसे कि कुछ डाउट्स मैंने आज पिक किए, कुछ कमेंट्स हैं आप लोगों के जिसको मैं डिस्कस करना चाहूँगा। Uh, सबसे पहले है काजल का। काजल, uh, काजल का बेसिकली कमेंट नहीं है, she is complimenting like other students कि uh, जिस वे में हम पढ़ा रहे हैं she is liking that way. And बड़े सारे स्टूडेंट्स का ये फीडबैक मेरे पास आ रहा है uh, कि उनको ये चीज़ पसंद आ रही है कि जिस वे में हम एग्जांपल्स यूज़ करते हैं एंड uh, जो हम इमेजेस वगैरह यूज़ करके आपको चीज़ें समझा रहे हैं। So people are liking that and basically इनका पर्पज़ यही है कि आपको हम समझा सकें ईजी वे में, ठीक है, ताकि आप जब हैंड आउट से पढ़ो तो आपको कोई डिफिकल्टी ना हो। सेकंड, मेरे पास यहाँ पे कमेंट है रहमत शेख का, वो भी uh, इस बात के लिए thank you बोल रहे हैं and he is very thankful for the purpose कि हम जिस इजी वे में आप लोगों को समझा रहे हैं, तो we are also grateful for your support. And यहाँ पे आदित्य वर्मा का एक डाउट है, वो हम डिस्कस कर लेते हैं। कई सारे स्टूडेंट्स का है, तो मैंने ये आदित्य वर्मा का जो कमेंट है इसे पिक किया है सो that मैं बाकी लोगों को भी समझा सकूं। देखो, लास्ट लेक्चर जब हमने किया था डिस्कस, जिसमें हमने बात की थी historical evolution of labour law की, तो वहाँ मैंने एंड में आप लोगों को बताया था कि जो भी इंडस्ट्रियल से इंडस्ट्रीज या लेबर से रिलेटेड labour laws बने या industrial laws बने, वो there are around forty forty four acts जो बने हुए हैं, ठीक है। बट गवर्नमेंट ट्राइंग कि इतने सारे ये जो एक्ट बने हुए हैं इनको सिंप्लीफाई करके चार एक्ट्स में बना दे, तो उन्होंने लेबर कोड बनाया इसके लिए, ठीक है। तो वो लेबर कोड्स में, चार लेबर कोड्स में बेसिकली वो डिवाइड करना चाह रहे हैं इसको, ठीक है, वन टू थ्री फोर करके। सो हर एक को इन्होंने फोर्टी फोर को जो है इनमें डिवाइड कर दिया, तो उसके बाद ये ही चलेंगे आपका ये कोड्स। एंड एक्ट्स की एज रिक्वायरमेंट हमें यहाँ पे नहीं रहेगी because वो सब इसमें मर्ज हो जाएंगे। बट द थिंग इज कि अभी एज ऑफ नाउ अभी यहाँ पर ज़्यादा कुछ इम्प्लीमेंटेशन के लेवल पे नहीं हुआ है। अभी हमारे पास सिर्फ एक ही कोड है जो फर्स्ट कोड बना है, कोड ऑन वेजेस, तो वही एक बन पाया है। एंड उसमें तीन चार एक्ट्स की बात की गई है कि उनको हम इसमें इन्वॉल्व करेंगे। बट द थिंग इज कि अभी uh, इस uh, कोड ऑन वेजेस के अंदर भी अभी ऐसा रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं बने हैं, तो जब तक वो नहीं बन जाते हैं तब तक हमारे पास ये लिमिटेशन रहेगा कि अ, अभी हमें सब, सभी एक्ट्स वगैरह करने हैं कवर अप, ठीक है। सो ये, अ, यहीं पे सेटल करते हैं, तो जब तक इसे, अ, आगे क्लियर आउट होती है तब तक आपका एग्जाम हो चुका होगा, तो हमें उस चीज़ में जाने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, हमें सारे एक्ट्स जो भी एग्जाम के लिए रिक्वायर्ड है वो हम करेंगे। आज मैं सबका कुछ ना कुछ ओवरव्यू दे दूंगा कि आपको पता लग जाए कि कौन-कौन से मेन मेन एक्ट हैं जो कवर अप करने वाले हैं। सारे 44 एक्ट करने की जरूरत नहीं है, जो हमें एग्जाम में चाहिए वो मैं आपको यहाँ पे डिस्कस करके बता दूंगा, ठीक है। नेक्स्ट है, अ, अनूप कुमार का कमेंट। अनूप कुमार बेसिकली कई स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं हमारे, अ, क्योंकि जो इस वीडियो का हैंड आउट होता है आपको हम लेक्चर्स भी फ्री प्रोवाइड कर रहे हैं एंड साथ ही हैंड आउट भी हम दे रहे हैं, तो हैंड आउट भी फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिल रहा है, तो वो हमारे टेलीग्राम चैनल पे है। तो वो टेलीग्राम का लिंक के रिगार्डिंग बड़े सारे स्टूडेंट बोलते हैं, क्योंकि उसमें ऐसा कोई लिंक आपको प्रोवाइड करने की जरूरत नहीं है। आप सिंपली Success Tree, अ, अपना जो है Success Tree चैनल जो है, अ, टेलीग्राम चैनल पे जाके सर्च करो, you will find this channel and वहाँ पर आपको सारे हैंडआउट्स वगैरह हम प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। तो इसके बाद नेक्स्ट है, अच्छा यहाँ पे एक, अ, शंकर शाह का है कमेंट। बेसिकली ये कमेंट एक यहाँ पे मैंने लाइव चैट में भी ये चीज़ क्लियर आउट कर दी थी कि जो उन्होंने लास्ट चैट, अ, एक्ट, अ, क्लास किया था उसमें ट्रेड यूनियन एक्ट का गलती से वहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक हुआ, वहाँ पे two thousand thirteen, अ, नाइनटीन, अ, 1923 लिख दिया था, वो बेसिकली, अ, 1926 है, ठीक है। तो मैं आपको भी यहाँ पे क्लियर कर रहा हूँ, मैंने इंडिविजुअली हर एक को कमेंट में जिन्होंने भी कमेंट बॉक्स में ये चीज़ डाली है मैंने उनको भी इंडिविजुअली रिप्लाई किया है इसका, एंड प्लस लाइव चैट में तो मैंने क्लियर आउट कर ही दिया था। तो अगर लोगों आप लोगों ने मिस किया तो दैट इज अ करेक्शन कि जो ट्रेड यूनियन एक्ट है वो 1926 का है, ठीक है। ठीक है, क्लियर हो गया। कई सारे स्टूडेंट्स का इसके रिगार्डिंग कमेंट था। एंड, uh, थर्ड, इसके बाद एक कमेंट जो है मेरे पास लास्ट कमेंट में डिस्कस करूंगा, that is, that is from Shivam. Shivam कह रहे हैं सर आप लेबर लॉ एक्ट्स भी कराओगे? हाँ, हम सारे जो भी इंपॉर्टेंट लेबर लॉ एक्ट्स हैं वो हम करेंगे एंड वो बेसिकली बड़े फैक्चुअल से है, तो मैं अभी आपका एक स्ट्रॉन्ग बेस बिल्टअप कर रहा हूँ। इसके बाद वो एक्ट भी हम साथ के साथ करते हुए चलेंगे। कोशिश करूंगा अलग-अलग वीडियोस बनाए हम हर, हर एक्ट पे, ताकि आपके लिए भी सीखना समझना ईजी रहे, ठीक है। तो ये थे आप सभी के कमेंट्स, क्वेरीज एंड, uh, हमेशा की तरह कोशिश करनी है कि आप लाइव क्लास में ही आओ, ताकि आप लोगों को जो भी क्वेरी कंसर्न्स है वहीं पे आंसर मैं उनका कर दूं, ठीक है। जब तक हम लाइव क्लासेस नहीं कर पा रहे हैं तब तक एटलीस्ट लाइव चैट में हम बात कर सकते हैं, ठीक है। चलिए फिर शुरू करते हैं आज का टॉपिक। आज हमने बेसिकली बात करनी है लेबर लॉ रिगार्डिंग, ठीक है। labour laws के रिगार्डिंग वो प्रोविजन जो कॉन्स्टिट्यूशन में दिए गए हैं, ठीक है। तो कॉन्स्टिट्यूशन में जो प्रोविजन है, अ, लेबर लॉ के रिगार्डिंग वो बेसिकली तीन साइड पे डिवाइडेड है। उनको हम trinity of constitutional provisions for labour law भी बोलते हैं, बिकॉज तीन जगह पर वो मेनली दिए गए हैं। एक है हमारा प्रेम्बल, ठीक है, प्रेम्बल में भी चीज़ें मेंशन है।
एंड इसके बाद सेकंड है हमारा फंडामेंटल राइट्स। यहाँ पे कई सारे जो राइट्स हैं वो तो इन जनरल सिटीजन्स के लिए या अदरवाइज अवेलेबल हैं, बट वो हम जो लेबर स्पेसिफिक हैं या लेबर लॉ स्पेसिफिक है उस एंगल से हम इन सभी को देखेंगे। हम प्रेम्बल को भी आज लेबर लॉ के एंगल से देखेंगे, फंडामेंटल राइट्स को भी लेबर लॉ के एंगल से देखेंगे, एंड डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में जो प्रोविजन दिए हैं उनको भी हम लेबर लॉ और industrial relation के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे, ठीक है आज, ठीक है। बिकॉज आप लोगों की पॉलिटी की क्लास हो चुकी है तो मैं इसमें बहुत ज़्यादा आपको वो पॉलिटिकल वाला एंगल नहीं कराऊंगा, हम मैं यहाँ पे आपको सिर्फ फोकस रखूंगा जो हमारा इंडस्ट्री से या लेबर लॉ से रिलेटेड प्रोविजंस है कॉन्स्टिट्यूशन में, या हम या फिर हम उसे इंटरप्रेट कर सकते हैं इस वे में, ठीक है। तो ये त्रिमूर्ति की हम बात करें यहाँ पर। एंड इसके अलावा एक और चीज़ है जो कई बार एग्जाम में आ जाती है, दैट इज सेवन्थ शेड्यूल में जो लिस्ट दी गई है, जहाँ पे यूनियन लिस्ट है, स्टेट लिस्ट है एंड कॉन्करेंट लिस्ट है, उस लिस्ट में कौन कौन से आइटम स्टेट किन पे लॉ बनाता है, यूनियन किस पे बनाता है, या दोनों किस पे बना सकते हैं, ठीक है, वो सारे प्रोविजन दिए हैं। तो इसकी भी हम बात करें बिकॉज ये एग्जाम में आ जाता है, इस पर भी लास्ट ईयर भी क्वेश्चन रहा है 2017 के एग्जामिनेशन में, तो वो भी हम देख लेंगे। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आज हम प्रेम्बल की बात करेंगे। देखो प्रेम्बल बेसिकली प्रेम्बल को हम आ, अगर आप जनरल वे में देखो तो प्रेम्बल को हम बोलते हैं विंडो है, ये किसी भी कॉन्स्टिट्यूशन को समझने के लिए एक विंडो है, ताकि आप इसमें झांक कर देख सको कि इसके अंदर हमें क्या कुछ मिलने वाला है, ठीक है। तो ये अंडरस्टैंडिंग यहाँ से डेवलप होती है कि जिस महल में आप घुसने वाले हो उसमें आपको क्या कुछ मिलेगा। तो इंडिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन है the preamble which start with which start with we the people से स्टार्ट होता है ये, एंड इसमें आपको प्रोविजन है। अब बेसिकली मैंने आपको यहाँ पे फोकस रखना है लेबर लॉ के कॉन्टेक्स्ट में, तो हमने ऑलरेडी पॉलिटी की क्लासेस आपको प्रोवाइड कर दी हैं, वहाँ पे हम ये प्रेम्बल वाला पार्ट का कॉन्स्टिट्यूशन वाला पार्ट आपको करवा चुके हैं, ठीक है। तो वहाँ से आप जाके आपको प्रेम्बल क्या होता है, क्यों होता है, या फिर फंडामेंटल राइट्स क्या होते हैं, वो सब कुछ वो है, वो इन्फॉर्मेशन उन वीडियोस में मिलेगा। यहाँ पे हम बात करेंगे स्पेसिफिकली लेबर लॉ के कॉन्टेक्स्ट में, ठीक है। तो प्रेम्बल में हमें बेसिकली क्या बोल रहे हैं, प्रेम्बल में हमें सबसे पहली बात जो प्रेम्बल कहता है कि यहाँ पर हम जस्टिस की बात करते हैं, तो जस्टिस किस कॉन्टेक्स्ट में रहता है, जस्टिस बेसिकली रहता है प्रोटेक्शन ऑफ लॉ, ठीक है। तो प्रोटेक्शन ऑफ लॉ की बात यहाँ पे करता है कॉन्स्टिट्यूशन हमेशा प्रेम्बल में कि सभी को इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ मिल जाए। अगर किसी को कोई आ, किसी का कोई राइट वायलेट हो रहा है या किसी की भी तरह की कोई कॉन्स्टिट्यूशनली उनका कुछ आ, हक जो है वो मारा जा रहा है, तो वो उसे कोर्ट के थ्रू अपने राइट्स को प्रोटेक्ट करने का प्रोविजन जो है वो इस कॉन्स्टिट्यूशन ये कॉन्स्टिट्यूशन प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो प्रेम्बल ये चीज़ हमें स्टार्टिंग में बता देता है। एंड ऐसे ही यहाँ पे हमें बात की है जैसे लिबर्टी की आप देखोगे तो लिबर्टी की बात भी करता है प्रेम्बल। तो लिबर लिबर्टी आपको थॉट्स और एक्सप्रेशन वगैरह में तो है ही, बिलीफ में भी है, बट हमें लेबर लॉ के कॉन्टेक्स्ट में अगर हम बात करें तो ये यहाँ पे आपको ये प्रोवाइड करता है कि आप कौन सा अपने लिए ऑक्यूपेशन देखना चाह रहे हो, कौन से ऑक्यूपेशन में आप काम करना चाह रहे हो, एंड साथ ही कहाँ प्लेस ऑफ वर्क क्या होगा आपका, वो सब भी चूज करने का राइट आपको यहाँ पे मिलता है, ठीक है। तो ये हो गया। And equality of status of and of opportunity, तो ये बेसिकली हम यहाँ पे वन बाय वन जब डिस्कस करेंगे फंडामेंटल राइट तो आई विल एक्सप्लेन कि ये किस कॉन्टेक्स्ट में बात हो रही है, ठीक है। तो प्रियम्बल से बेसिकली हमें एक ओवरव्यू मिल जाता है कि हमें Labour Laws के रिगार्डिंग क्या कुछ आगे इंफॉर्मेशन मिलने वाला है, ठीक है। चलिए सेकंड पार्ट जो है इसका labour law and fundamental rights है। फंडामेंटल राइट्स बेसिकली आपके जस्टिसेबल राइट्स रहते हैं, इनके लिए आप कोर्ट में जा सकते हो। ये सारी चीज़ें आपको पॉलिटी के लेक्चर में समझाई गई हैं डिटेल में, ठीक है। यहाँ पे हमने बात करनी है उन फंडामेंटल राइट्स की जो हमें इस part three of the constitution में मिलती हैं रिगार्डिंग लेबर लॉ, ठीक है, जहाँ पे हमें लेबर लॉ के कॉन्टेक्स्ट में बात कर सकते हैं। तो इसमें हमारे पास है आर्टिकल 14, 16, 19, 21, 23 और ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो बेसिकली हमारे पास छः जो है फंडामेंटल राइट्स जो है वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली हमें हेल्प करेंगे अंडरस्टैंडिंग में लेबर लॉ के लिए, और इन्हीं एक्ट्स को, इन्हीं फंडामेंटल राइट्स को इम्प्लीमेंट करने के लिए स्टेट गवर्नमेंट ने और सेंट्रल गवर्नमेंट से बहुत सारे एक्ट्स, लॉज भी बनाए, रेगुलेशंस भी बनाए, उनका भी हम ओवरव्यू लेंगे। एंड एंड में जो यहाँ पर हमारे पास है आर्टिकल 32 टू 35, ये बेसिकली इन सारे जो प्रोविजंस हैं, ये सारे जो फंडामेंटल राइट्स हमें मिल रहे हैं, इनको इम्प्लीमेंट करने के लिए और प्रोटेक्ट करने के लिए, इसकी भी हम बात करेंगे अपने वन बाय वन सभी के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले हम देख बात कर लेते हैं आर्टिकल 14 की। आर्टिकल 14 बेसिकली बात करता है इक्वालिटी बिफोर लॉ कि कोई भी लॉ से बड़ा नहीं है एंड हर एक के लिए लॉ सेम है, ठीक है। बट हम इसे लेबर लॉ के कॉन्टेक्स्ट में अगर बात करें तो ये बात कर रहा है equal pay for equal work, ठीक है। तो मतलब जो सेम काम कर रहे हैं उनको सेम उसका आ, उसकी वेजेस उसके हिसाब से मिलनी चाहिए, तनख्वाह उसके हिसाब से मिलनी चाहिए कि जितना जि, जि, जितनी जितना काम किया है, जैसा काम किया है, अगर सेम काम है तो सैलरी भी सेम होनी चाहिए, ठीक है। तो इस बारे में बात करता है। बट हाँ, यहाँ पे कुछ जो है लिमिटेशन डेफिनेटली रहेंगी, कुछ एक्सेप्शंस हैं, आप इसको सभी को नहीं दे सकते हो, एक कॉमन नहीं बना सकते। अब जैसे कि फॉर एग्जांपल हर एक की एबिलिटी अकॉर्डिंगली होती है, किसी की ज़्यादा, अगर कोई मैनुअल लेबर में है तो उसकी फिजिक के हिसाब से हो सकता है वो ज़्यादा काम कर सकता हो, तो उसको फिर उसके हिसाब से पैसे मिलेंगे। कोई स्किल्ड होगा तो उसको अनस्किल्ड से ज़्यादा मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल कोई कंप्यूटर पर बैठ के बैंक में काम कर रहा है बट उसका उसी की जगह जो फील्ड पे काम कर रहा है तो वो अनस्किल्ड में आता है, ठीक है। तो उन दोनों की सैलरी सेम नहीं हो सकती। This is different kind of nature of jobs. तो अगर काम का नेचर अलग है तो फिर सैलरी भी अकॉर्डिंगली अलग होगी, उसके जो वेजेस हैं अकॉर्डिंगली अलग होंगे। ठीक है तो यहाँ पे इक्वालिटी मतलब ये नहीं कि आप मेरिट को भी नज़रअंदाज कर दो और सबको सेम सैलरी देना शुरू कर दो तो वो यहाँ पे नहीं होगा। यहाँ पे हम मेरिट के हिसाब से चलेंगे एंड मेरिट जो हमें है यहाँ पे बोलती है कि जिसकी जैसी क्वालिटी है उसके हिसाब से हम उसे पे करेंगे। अब आर्टिकल 14 में हमें कहाँ पे इसकी बात की गई है? आर्टिकल 14 किस एक्ट का अब यहाँ पे एग्जांपल लेते हैं, जिससे फैक्ट्रीज एक्ट है। तो फैक्ट्रीज एक्ट जो है इस बात को इक्वालिटी को प्रमोट करने की बात करता है। आ, किस प्रोविजंस में? फॉर एग्जांपल यहाँ पे आर्टिकल 14 जो है क्लासिफिकेशन कर देता है कि on the basis of age and sex. तो फॉर एग्जांपल जो अब आ, कोई नया एम्प्लॉई है या ओल्ड एम्प्लॉई है तो उनकी एक्सपीरियंस में डिफरेंस होगा, अकॉर्डिंगली उनकी वेजेस में भी डिफरेंस आएगा। ठीक है, तो वहाँ पे इक्वालिटी की हम बात नहीं करेंगे। ऐसी जो है वुमेन्स का जो वर्क प्रोफाइल है उसके अकॉर्डिंग उनकी सैलरी रहेगी। ठीक है, तो उसके उसकी वहाँ पे बात करते हैं। एंड साथ ही यहाँ पे बात करते हैं fixing of different wages for different industry. ठीक है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है यहाँ पे कि अब ये नहीं है कि फॉर एग्जांपल कोई IT sector में काम कर रहा है या कोई कंस्ट्रक्शन सेक्टर में काम कर रहा है, तो दोनों की अगर सेम मैनेजरियल लेवल पे दोनों काम कर रहे हैं तो दोनों की सैलरी भी सेम होगी। ऐसा नहीं होगा बिकॉज जो आईटी सेक्टर में काम कर रहा उसका काइंड नेचर ऑफ जॉब अलग है, इंडस्ट्री अलग है एंड उसकी सैलरी उस इंडस्ट्री के अकॉर्डिंग डिसाइड होगी। एंड ऐसी जो कंस्ट्रक्शन के फील्ड में काम कर रहा है उसका नेचर ऑफ जॉब अलग है एंड उसकी सैलरी वहाँ के अकॉर्डिंग डिसाइड होगी। ठीक है, तो ये क्लियर हो गया। अब इसमें एक और इम्पोर्टेंट चीज़ जो है मैं बात करूंगा, ये न्यूज़ में बहुत रहता है, एक है रेगुलर एम्प्लॉयज़ और कैजुअल वर्कर्स का। ठीक है, रेगुलर एम्प्लॉयज़ और कैजुअल वर्कर्स। ठीक है, अब इसमें क्या है बेसिकली बात, हाई कोर्ट्स ने, सुप्रीम कोर्ट ने कई बार इस बार इसके ऊपर जजमेंट दे दिए है कि कई बार क्या आता है, इवन गवर्नमेंट भी कई बार क्या करती है कि जो है वो रेगुलर एम्प्लॉय ना हायर करके वो कैजुअल एम्प्लॉयर्स हायर कर लेती है। उसका पर्पज़ क्या होता है कि उनको यहाँ पर फिर कम सैलरीज पे कैजुअल वर्कर्स मिल जाते हैं। मतलब अगर रेगुलर आप रख रहे हो तो हमने पहले एक डिस्कस किया था हमने पहले के लेक्चर्स में कि अगर आप रेगुलर एम्प्लॉय रख रहे हो तो वहाँ पे आपको उनको जो बाय लॉ प्रोटेक्शन है, चाहे मैटरनिटी लीव्स हो या फिर और बेनिफिट्स हो, वो सब देने पड़ते हैं। ठीक है, उनको आपको सिक लीव्स वगैरह भी देनी पड़ेंगी, आपको सैलरी अकॉर्डिंगली देनी पड़ेगी, सोशल सिक्योरिटी के प्रोविजंस अकॉर्डिंगली देने पड़ेंगे। बट वो क्या करते हैं यहाँ पे फिर कैजुअल वर्कर हायर कर लेते हैं कि मतलब रेगुलर ना रखे कैजुअल रख लेंगे, सेम काम करने के लिए, सेम डेस्क जॉब है, सेम फील्ड जॉब है, लेकिन वो रेगुलर को ज़्यादा पे करेंगे और कैजुअल को ना नहीं करेंगे। तो इसको कई बार सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट ने अपने जजमेंट्स में ये चीज़ बोली है कि this is not right, there is a provision under article 14 जहाँ पे आपको इक्वल पे और इक्वल वर्क को ध्यान में रखना है। और अगर ऐसा आप नहीं करोगे तो you are violating this fundamental right, ठीक है, इस राइट की वायलेशन है वो, ठीक है, तो you will be held responsible for this, तो ये नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो accordingly state governments and centre भी अकॉर्डिंगली फिर इसके अकॉर्डिंग रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाता रहता है। इसकी हम बात फिर से करेंगे जब हम आर्टिकल थर्टी, थर्टी एट करेंगे, उस टाइम पे मैं फिर से इसको थोड़ा सा और एक्सप्लेन करके आपको आगे बताऊंगा, ठीक है। कुछ आर्टिकल 16 की बात कर लेते हैं। आर्टिकल 16 में देखो बेसिकली बात करता है ये इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी की, ठीक है। अब ये कहता है कि जो इक्वालिटी है तो आप प्रोवाइड कर ही रहे हो, ठीक है, बट आपको इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करनी है। अब यहाँ पे बेसिकली जो कॉन्टेक्स्ट है वो है कि जब आप किसी को अपॉइंटमेंट, किसी को जॉब दे रहे हो तो सबके लिए सबके लिए ओपन होनी चाहिए, सब उसके लिए अप्लाई कर सकें, ये प्रोविजन होना चाहिए, ठीक है, एंड सबके लिए एक इक्वालिटी होनी चाहिए। अब यहाँ पे देखो इस इमेज के वे में समझो आप, इक्वालिटी के वे में तो आप ये भी बोलोगे कि सबको हमने same level of level playing field दे दिया तो सब अकॉर्डिंगली कम्पीट कर लें एंड जो जीतेगा उसको वो जॉब मिल जाएगी। बट यहाँ पे हमारे पास एक रिजर्वेशन का प्रोविजन होता है, रिजर्वेशन, जिसमें हम ये चीज़ देखते हैं कि जो पहले चाहे कल्चरली डिप्राइव रहा हो या हिस्टोरिकली उसको डिप्रिवेशन है, कुछ डिसएडवांटेज है, तो उसका वो डिसएडवांटेज हमेशा उसके साथ ना जुड़ा रहे उसको, बिकॉज गवर्नमेंट जो है या स्टेट या जो इंडिया है वो एक वेलफेयर स्टेट है, एक लोगों का भला देखने वाली स्टेट्स हैं, ठीक है। तो वहाँ पर आपको ये चीज़ की भी देखना है कि उन बाकियों को भी जो पीछे छूट गए हैं इस आ, इस प्रगति के दौर में, उनको भी इक्वल अपॉर्चुनिटी मिल सके आगे बढ़ने की, तो उसको भी जो गवर्नमेंट सपोर्ट देती है। तो यही यहाँ पे एग्जांपल हम रिजर्वेशन पॉलिसी का लेते हैं कि गवर्नमेंट उनको रिजर्वेशन देके कट ऑफ वगैरह में रिलैक्सेशन देके प्रमोट करती है, ठीक है, ताकि उनको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिल सके, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली आर्टिकल 60 में यही प्रोविजन है जो हमें uh, देखना है हमारे एम्प्लॉयमेंट के पर्पज से, ठीक है। सो अब इसमें नेक्स्ट चल लेते हैं आर्टिकल 19। आर्टिकल 19 बड़ा इंपॉर्टेंट एक्ट है फॉर हम for the purpose of labour law, because यहाँ पर डायरेक्टली मेंशन किया गया है कि आर्टिकल 19 1 अंडर पार्ट सी, यहाँ पे एक बात सिंपल सीधी सीधी लिखी गई है कि constitution guarantee citizen to form union और एसोसिएशन, ठीक है। अब यूनियन किसी भी तरह की हो सकती है और एसोसिएशन भी, पॉलिटिकल एसोसिएशन भी हो सकती है कि पॉलिटिकल पार्टी बनाने वाली बात, या फिर आप कोई एनजीओ वगैरह बनाने की बात होगी, वैसा कुछ। लेकिन यहाँ पे हमारे लेबर लॉ के कॉन्टेक्स्ट में बात किसकी है, ट्रेड यूनियंस की, ठीक है। ट्रेड यूनियन बनाने की बात भी यहीं से, तो इसे प्रमोट करने के लिए, इसे इम्प्लीमेंट करने के लिए लेबर लॉ के फॉर्म में ट्रेड यूनियन एक्ट जो है वो एक काम आ, उसको हम इस कैटेगरी में रख सकते हैं कि ट्रेड यूनियन एक्ट जो है 1926 का, वो इस चीज़ को प्रमोट करता है, ठीक है। तो ट्रेड यूनियन 1926 में ऑलरेडी क्लियर कर चुका हूँ, 1926 का ये एक्ट है, ठीक है। तो अब अगर आप हम इसमें में देखिए कौन से आर्टिकल को प्रमोट करने के लिए कौन से एक्ट्स हमारे पास हैं, तो ये एक्ट जो है हमारा आर्टिकल 19 को प्रमोट करता है। प्रमोट कैसे करता है कि ये प्रोवाइड करता है कि आपको अगर कुछ भी अपनी मैनेजमेंट से कुछ इशू है, किसी भी तरह कंसर्न है, तो आप अपनी वॉइस उठा सकते हो, आप ट्रेड यूनियन बनाओ एंड ट्रेड यूनियन को लीगल प्रोटेक्शन रहती है सिविल और क्रिमिनल केसेस से भी कई चीज़ों में, ठीक है। जहाँ पर फॉर एग्जांपल ऐसा ना हो कि जैसे अब यहाँ पे एक स्क्रीनशॉट मैंने आपको दिया कि आपको अगर आपने एक जनरल स्ट्राइक का आह्वान किया है कि आज इस डेट पे स्ट्राइक हम करेंगे, तो ऐसा ना हो कि आपके अगेंस्ट क्रिमिनल केसेस हो जाए कि नहीं आप लोग इस तरह से स्ट्राइक नहीं कर सकते हो, ठीक है, या जो लीडर है उसके अगेंस्ट केसेस हो, तो वो जो ट्रेड यूनियन एक्ट है इस चीज़ की आपको प्रोटेक्शन इस चीज़ में देता है कि आपको ये सारे इश्यूज फेस ना करना पड़े, ठीक है। तो ये कई बार क्वेश्चन आ भी जाता है एग्जाम में कि ट्रेड यूनियन फॉर्म करने का जो फ्रीडम है या एसोसिएशन बनाने का जो फ्रीडम है वो कौन से आर्टिकल में दिया गया है, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। ऐसे ही हम वन बाय वन करेंगे एंड एग्जाम में आ जाता है कौन सा आर्टिकल किस चीज़ को प्रमोट कर रहा है, ठीक है। एंड मैंने कोशिश की आपको जहाँ पे जो एक्ट्स वगैरह भी आ सकें वो भी साथ ही इंक्लूड कर लूँ ताकि आपके लिए भी ईजी हो जाए इन एक्ट्स को इनके साथ एसोसिएट करना। और जो यहाँ पे एक्ट्स की मैं बात कर रहा हूँ ये बड़े इंपॉर्टेंट एक्ट्स हैं, तो इनको हम वन बाय वन अपने टॉपिक के साथ साथ आगे करते भी चलेंगे जब हम आगे के लेक्चर्स में करेंगे, ठीक है। चलिए फिर नेक्स्ट लेक्चर पे, नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल हमारा आर्टिकल 21। आर्टिकल 21 में बेसिकली कहने को तो सिर्फ इसमें तीन या चार स्टेटमेंट्स हैं, तीन या चार लाइंस का ये आर्टिकल है, लेकिन अगर हम पूरे सारे कॉन्स्टिट्यूशन की फंडामेंटल राइट्स की बात करें तो ये सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला, कोर्ट्स में यूज़ किया जाने वाला या अदरवाइज यूज़ किया जाने वाला आर्टिकल है, बिकॉज इसमें आपको सिंपल लिखा गया है लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी को प्रोटेक्ट करना है, ठीक है। अब लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी बहुत कुछ आ जाता है इसके अंदर। अब ठीक है, अगर हम जिस इसको लेबर लॉ के अगर कॉन्टेक्स्ट में हम बात करें तो यहाँ पे ह्यूमन डिग्निटी की बात की है। ह्यूमन डिग्निटी अब कैसे डिफाइन होगी कि कोई किसी आदमी को हो सकता है आप सिर्फ सैलरी देके उसको सर्टिफाई नहीं कर सेटिस्फाई नहीं कर सकते, उसको एक अच्छी रहने की जगह, एक साफ सुथरा सैनिटेशन फैसिलिटी, वो सब कुछ मिलना चाहिए, ठीक है। तो आप उसमें बहुत कुछ इंक्लूड कर सकते हो डिग्निटी के लिए, ठीक है। तो लेबर को जो लिविंग स्टैंडर्ड होंगे उसको उसकी टाइप की डिग्निटी उसके लिए वो होगी। अगर कोई मैनेजरियल लेवल पे है या सीनियर लेवल पे है तो उसके लिए ह्यूमन डिग्निटी का मतलब अलग होगा, ठीक है। तो इन्हीं सबको प्रमोट करने के लिए अलग अलग गवर्नमेंट ने एक्ट्स भी बनाए। फॉर एग्जांपल यहाँ पर हमारे पास एक मिनिमम वेजेस एक्ट है, इसकी भी हम आगे uh, अपने आगे वाले लेक्चर्स में डिटेल में डिस्कस करेंगे इनको। इक्वल रिम्यूनरेशन एक्ट्स है एंड ऐसी मैटरनिटी बेनिफिट अमेंडमेंट एक्ट जो है 2017 का, ये हमने एक एक्ट में अमेंडमेंट किए, ठीक है। तो इन सब की ये सब जो है इस आर्टिकल 21 के थ्रू ह्यूमन डिग्निटी को प्रमोट करते हैं, ठीक है। इनका पर्पस ये है कि जो लेबर का वेलफेयर है या लेबर की जो जो एफर्ट्स है उसको उस, उस, वो डिग्निफाई होना चाहिए, ठीक है। तो उस उस कॉन्टेक्स्ट में हम इसे देखते हैं। आर्टिकल 23 देख लेते हैं। आर्टिकल 23 ये कई बार एग्जाम में ये पूछ लिया जाता है अलग अलग तरीकों से। आर्टिकल 23 में जो हमारे काम का है वो, वो ये देखना, यहाँ पे बात की है prohibition of trafficking in human being, ठीक है, मतलब जो प्रोस्टिट्यूशन वगैरह का जो के पर्पज से जो ह्यूमन की ट्रैफिकिंग होती है या अदरवाइज बच्चों की, ठीक है, चाहे वो बिक मंगवाने के लिए या अलग अदरवाइज हो, ठीक है, तो वो सारी चीज़ों से यहाँ पे प्रोटेक्शन की बात की है। इन सब इन सबको प्रोहिबिट करना है बेसिकली कि इन सबको रोकना है। और प्लस इसमें फोर्स लेबर की बात की है। फोर्स लेबर को एक आ, हम लेबर लॉ के में बहुत इंपॉर्टेंस देते हैं, इसके लिए हमने अलग अलग एक्ट्स भी बनाए हैं। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो बॉन्डेड लेबर एबोल्यूशन एक्ट 1976 की बात यहाँ पे की गई है, ठीक है। और यहाँ पे एक वर्ड है बेगार। बेगार बेसिकली ये ब्रिटिशर्स के टाइम से यूज़ किया जाने वाला एक वर्ड है इसमें, एंड उससे पहले से भी ये यूज़ होता है। इसमें बेसिकली ये भी टाइप ऑफ फोर्स लेबर है जहाँ पर आप आ, काम करवा रहे हो लेकिन उसके उतने पैसे नहीं दे रहे हो। सुप्रीम कोर्ट ने और हाई कोर्ट ने अपनी कई जजमेंट्स में ये आप बात बोली है कि फोर्स लेबर सिर्फ इस बात को नहीं बोलते हैं कि आप लोगों ने ज़बरदस्ती तरीके से काम कराया। फॉर एग्जांपल जैसे आप इस इमेज में देखो, ये कोयला मूवी का इमेज है, यहाँ पे एक बड़ा अच्छा डायलॉग है, इससे आपको ये ले, फोर्स लेबर को या बेकार को समझने में हेल्प मिलेगी। यहाँ पे इस डायलॉग लिखा गया है, बच्चा माँ की कोख में बाद में पनपता है, हमारा गुलाम पहले बनता है, ठीक है। तो ये बेसिकली मेंटेलिटी है, आ, ये राजा साहब का रोल अमरीश पुरी ने इस मूवी में किया है। तो ये सब इस, ये वो जो आपसे बेकार या लेबर फोर्स लेबर करवा रहे हैं उनकी ये मेंटेलिटी रहती है, ठीक है। चाहे उनके आ, चाहे किसी बच्चे के फादर ने कुछ कुछ लोन वगैरह लिया, पे नहीं कर पाया, तो उसके आगे की फैमिली वाले जो हैं वो एक बॉन्डेड लेबर की तरह काम करते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को ओवरकम करने के लिए गवर्नमेंट ने बहुत सारे प्रोविजंस एंड एक्ट्स एंड अलग अलग तरीके से इसको लोगों को इस बुराई से बचाने के लिए बड़े सारे एक्ट बनाए हैं। इस एक्ट को भी हम आगे अपने लेक्चर्स में करेंगे डिटेल में। अभी के लिए आप ये समझो कि आर्टिकल 23 है जो है उसमें हम ट्रैफिकिंग इन ह्यूमन बीइंग, ठीक है, चाहे देह व्यापार के लिए हो या अदरवाइज हो, और फोर्स लेबर, ठीक है, इन दोनों को आ, हम इसमें प्रोहिबिट करने की कोशिश करते हैं। और आ, ये तो फंडामेंटल राइट ने बोल दिया कि हमने प्रोहिबिट करना है, लेकिन इसको अप्लाई कैसे करना है? अप्लाई हमने करने के लिए एक्ट बनाया, बॉन्डेड लेबर एवोल्यूशन एक्ट 1976, ठीक है, जो कि हर तरह के बॉन्डेड लेबर को आ, जो है प्रोहिबिट करता है। मैं यहाँ पे यहाँ पे एक और इम्पोर्टेंट चीज़ आप लोगों को बता दूं, इसमें बेसिकली एक और चीज़ बोली गई थी कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट कई बार बोलते हैं कि बॉन्डेड लेबर सिर्फ मतलब ये नहीं है कि जो फोर्सफुली काम कराया जा रहा है बिना पैसे के, अगर आप उनको जो है डिग्निफाइड वेजेस उनकी वर्क के अकॉर्डिंग नहीं दे रहे हो तो वो भी फोर्स लेबर में काउंट होगा। मतलब जो मिनिमम वेजेस, अगर हम एग्जांपल लें, अगर कुछ मिनिमम वेजेस सेट किए गए हैं किसी इंडस्ट्री के लिए, तो अगर वो उस फैक्ट्री में फॉर एग्जांपल किसी ईंट के भट्टे पे अगर उसको उतना पैसा भी नहीं मिल रहा है, ठीक है, तो that will be considered as bonded labour, ठीक है, उसको हम बॉन्डेड लेबर बोलेंगे, ठीक है। सो ये यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात रहेगी। हमें इतना डिटेल में यूपीएससी के इस एग्जाम में नहीं आता है, फैक्चुअल पेपर है हमारा, बट फॉर योर इन्फॉर्मेशन मैं आपको बता रहा हूँ, हमें तो यहाँ पे डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे क्वेश्चन आ जाएगा कि बॉन्डेड लेबर को अबॉलिश करने का प्रोविजन कौन से आर्टिकल में दिया गया, तो article 23 your will be your answer. तो इस तरह के सिंपल सिंपल चीज़ें पूछते हैं, ज़्यादा डिटेल में हमसे EPFO के इस स्पेसिफिकली इस इन्फोर्समेंट ऑफिसर एग्जाम में नहीं पूछा जाता, ठीक है। चलिए फिर नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं, आर्टिकल 24। आर्टिकल 24 यहाँ पर भी प्रोहिबिशन की बात कर रहे हैं। किसको प्रोहिबिट करने की बात कर रहे हैं? ये बात कर रहे हैं चाइल्ड लेबर को प्रोहिबिट करने की बात, ठीक है। ये कह रहे हैं कि हमने चाइल्ड लेबर को प्रोहिबिट करना है। एंड यहाँ पर इस एक्ट के अंदर बोला गया कि जो एज चौदह साल की उम्र से कम बच्चे हैं वो किसी भी तरह की हजार्डियस इंडस्ट्री में काम नहीं करेंगे, हजार्डियस वर्क नहीं करेंगे, चाहे वो फैक्ट्री हो, माइन हो या अदरवाइज कुछ और हो। इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए, बिकॉज एक्ट आपने बना दिया लेकिन उस आर्टिकल में तो दे दिया, फंडामेंटल राइट आपने इस चीज़ का दे दिया कि प्रोहिबिट करना है चाइल्ड लेबर को, लेकिन इसे अप्लाई करने के लिए आपको एक्ट बनाने पड़ते हैं। तो उससे इसे अप्लाई करने के लिए गवर्नमेंट ने एक्ट बनाया 1986 में, child labour prohibition and regulation, ठीक है। तो यहाँ पे दो वर्ड्स हैं, प्रोहिबिशन एंड रेगुलेशन। प्रोहिबिशन तो आप कर रहे हो under under the age of 14 आप बिल्कुल अलाउ नहीं कर रहे हो, लेकिन इसके अलावा आप रेगुलेट भी कर रहे हो, बिकॉज कई फील्ड्स में आपने अलाउ भी किया है। ये सारी फील्ड्स कौन सी हैं इनके बारे में हम जब आगे डिस्कस करेंगे तो जब ये एक्ट डिस्कस करेंगे तो फिर मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, ठीक है। अभी आप इतना समझ लीजिए कि इसकी क्या इंपॉर्टेंस रहेगी। एंड दूसरी बात यहाँ पे एक ये भी है कि जो है यहाँ पर सिर्फ हमें सिर्फ चाइल्ड लेबर में अगर आपको कोई बच्चा फंसा हुआ मिल जाए तो सिर्फ उसको वहाँ से बाहर निकालने की बात नहीं है, उसको रिहेबिलिटेट करने की बात भी है कि वो किस अपनी किस फैमिली की प्रॉब्लम से या किस रीजन से इस चाइल्ड लेबर में फंसा हुआ है। तो आपने ऐसा नहीं है कि हो सकता है वो सिर्फ अपने फैमिली का ब्रेड अर्नर हो, मतलब एक कमाई का एक वही एक कमाने वाला हो घर में, तो ऐसा नहीं है आपने वहाँ से निकाल दिया कि तू स्कूल जा, लेकिन वो घर भी चलाना है। तो फिर ये एक्ट बात करता है कि सिर्फ हमने बच्चे को उस प्रॉब्लम से बाहर नहीं निकालना, हमें उसकी रिहेबिलिटेशन भी करनी है, उसके लिए चाहे हमें उसके फादर को जॉब देनी पड़े, ठीक है। तो यहाँ पे आप इमेज देखोगे तो यहाँ पे कैलाश सत्यार्थी जो है, इन्होंने बहुत वर्क किया है चाइल्ड लेबर को इरेडिकेट करने के लिए इंडिया से, ठीक है। इनका बहुत कंट्रीब्यूशन रहा है इस चीज़ में। इनको 2014 में इसी के लिए नोबेल प्राइज़ भी मिला था इसी काम के लिए, ठीक है। एंड uh, इनका एक बड़ा अच्छा कोट कोट भी है यहाँ पे जो मैंने लिखा है, there is no greater violence than to deny the dream of our children, ठीक है। तो आपको हर एक बच्चे का अपना एक, अब उसकी मासूमियत में उसे नहीं पता कि अभी जो समय वो इस छोटे से काम में अपना बर्बाद कर रहा है, वो हमेशा के लिए उसके लिए एक डिसेबिलिटी का बन जाएगी कि वो आगे उसके ग्रो ही नहीं कर पाएगा, बिकॉज जिस टाइम पे पढ़ाई करनी है उस टाइम पढ़ाई ज़रूरी है, ठीक है, ताकि आगे चल के वो वहाँ से आगे भी ग्रो कर सके, ठीक है। तो ये आर्टिकल 24 में दिया गया है हमें सब कुछ। अब इसके बाद हमारे पास है आर्टिकल 32 टू 35। अभी इससे पहले जो हमने छह आर्टिकल्स देखे, अब वो आर्टिकल फंडामेंटल राइट जो छह फंडामेंटल राइट्स हैं वो आपको कॉन्स्टिट्यूशन तो बोल दिया कि आपको ये राइट हम प्रोवाइड कर रहे हैं, बट वो उनको इम्प्लीमेंट कैसे किया जाएगा, तो उसके लिए एक्ट बनाया जाता है। अब यहाँ पे मैं आपको एक तलवार मूवी का डायलॉग बताता हूँ, जहाँ पर सीनियर ऑफिसर जो हैं इमरान खान के, वो एक बात बोलते हैं कि तुमने इंसाफ की मूर्ति देखी है, उस मूर्ति के हाथ में एक तलवार भी है, ठीक है। तो कई बार हमने जो स्टैचू ऑफ जो, जो इस स्टैचू के हाथ में आपने मोस्टली देखा होगा कि हम एक तराजू देखते हैं या फिर एक नापने का कांटा देखते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे इस मूवी में एक बड़ी अच्छी बात की गई कि उस हाथ, उसके दूसरे हाथ में एक तलवार भी होती है, ठीक है, जिससे उसको इस सिर्फ जस्टिस डिलीवर भी करना है, कि पनिश भी करना है जो ये रूल्स की रेगुलेशंस की वायलेशन करते हैं, ठीक है। तो जो फंडामेंटल राइट्स हमने छह पहले देखे, अब ये बेसिकली आर्टिकल 32 टू 35 जो है ये इसी काम के लिए बने। ये वो तलवार है जो कॉन्स्टिट्यूशन ने प्रोवाइड की है जुडिशरी को, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो चाहे हाई कोर्ट हो, कि इस ये जो प्रोविजन है अगर इनका वायलेशन होता है, चाहे लेबर लॉ का हो, अनटचेबिलिटी का हो, इक्वालिटी का हो, तो इसको आपने इसकी जो भी वायलेशन कर रहे हैं उन लोगों को इस तलवार से उनका आपने उनका एक जजमेंट भी देना है, ठीक है, उनको एक जस्टिस भी प्रोवाइड करना है, ठीक है। तो यहाँ पर अब इस पर्पस के लिए अब अगर हम लेबर लॉ के कॉन्टेक्स्ट में बात करें यहाँ पर, तो यहाँ पर आप देखो कि अगर कोई मामूली लेबर है किसी छोटी किसी फैक्ट्री में, तो वो इसके लिए कोई सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट नहीं जाने लगा, उसके पास वो डेली कमाता डेली खाता है, तो उसके पास इतना पैसा नहीं है कि अपने मालिक के अगेंस्ट वो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जाके लॉयर हाई करे हायर करे और केस करे। तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने अपने जजमेंट्स में बड़ा अच्छा एक प्रोविजन बना दिया था। मैं अगर जजमेंट की बात करूँ तो that was People's Union for Democratic Rights जो है एक ये एनजीओ है जो इस फील्ड में काम करता है, तो उनकी उनकी पिटीशन के बेसिस पे सुप्रीम कोर्ट ने ये जजमेंट दिया था कि पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन भी आप डायरेक्टली फाइल कर सकते हो, चाहे आप इसमें पार्टी हो ना हो। जैसे कैलाश सत्यार्थी की हमने बात की थी, वो प्रोहिबिशन ऑफ चाइल्ड लेबर की बात करते हैं, तो ऐसा नहीं है कोई बच्चा खुद जाएगा कोर्ट में अपना ये कंसर्न लेके। अगर कैलाश सत्यार्थी की जो एनजीओ है अगर उनको ऐसा कुछ दिखता है तो वो भी डायरेक्टली जा सकते हैं, पीआईएल फाइल कर सकते हैं, ठीक है, फॉर एक्सेस टू जस्टिस के लिए, ठीक है। तो ये पीआईएल का जो सिस्टम है, यहाँ पे बड़ी अच्छी बात सुप्रीम कोर्ट ने ये रखी है, कोई ज़्यादा कोई फॉर्मेलिटी की जरूरत नहीं, अगर आप सिंपल एक पेपर पे भी लिख के दे देते हो तो भी उसे वो पीआईएल कंसिडर कर लेते हैं, ठीक है। तो ये सारा किस लिए किया जा रहा है, इजी एक्सेस टू जस्टिस देने के लिए कि जो पुअर है, वीकर सेक्शन है, स्पेसिफिकली लेबर जो है हमारे, उनको इजी एक्सेस मिल जाए जस्टिस के लिए, ठीक है। बिकॉज जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं उनके पास तो ऑलरेडी इतनी पावर है कि वो बड़े एडवोकेट्स, बड़े लीगल सिस्टम को यूज़ कर सकते हैं, but labour do not have that access to the resources, ठीक है। तो वहाँ पे उनके लिए प्रॉब्लम रहती है, तो उसको हैंडल करने के लिए ये पीआईएल का सिस्टम बनाया गया है। एंड ये आर्टिकल ट्वेंटी थर्टी टू से लेके थर्टी फाइव के में सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के ऊपर ये जुडिक्शन दिया गया है। मैं यहाँ पे आपको स्पेसिफिकली लेबर लॉ के कॉन्टेक्स्ट में चीज़ें करवा रहा हूँ। आप हमारा जो इंडियन पॉलिटी के लेक्चर्स हैं, यहाँ पे हमने इन फंडामेंटल राइट्स की और डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स वगैरह की बात की है, डिटेल में लेक्चर्स की है, वो आप देख सकते हैं अगर आप लोगों ने अभी तक पॉलिटी कवर नहीं किया है तो, ठीक है। तो ये सारे प्रोविजन हो गए हमारे फंडामेंटल राइट्स के कॉन्टेक्स्ट में, ठीक है। इसके बाद हम बात करेंगे, ठीक है, directive principles of state policy. ये हमारा थर्ड कंपोनेंट है, दो हम कर चुके हैं, preamble and second fundamental rights and third is directive principle. अब डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स के रिगार्डिंग खास बात यहाँ पर ये है कि आ, ये सिर्फ गाइडलाइंस है स्टेट्स को, सेंट्रल गवर्नमेंट को, स्टेट गवर्नमेंट को या अदर इंस्टीट्यूशंस को, कि उनको जब लॉ बनाने हैं तो इस चीज़ का ध्यान रखना है कि वो सबके वेलफेयर के लिए बने लॉ, ठीक है। लेकिन अब बात क्या है कि सिर्फ ये गाइडलाइंस होने से इसकी इफेक्टिवनेस नहीं होती। अब हम लेबर लॉ की बात कर रहे हैं तो वो लेबर लॉ तो इम्प्लीमेंट करने पे डिपेंड करता है ना, सिर्फ बातें बनाने से नहीं होता, ठीक है। अब गांधी जी तो बहुत कुछ उस टाइम पे बोल गए, अब डायरेक्टिव प्रिंसिपल में उन्होंने कई सारे गांधीयन थॉट या गा, गांधी गांधी जी के सिद्धांतों के को नज़र में रखते हुए कई सारे प्रोविजन बने गए, बनाए गए हैं। ऐसी सोशलिस्ट व्यू पॉइंट रख के बड़े सारे प्रोविजन बनाए गए कि समाजवाद को प्रमोट करना है, गांधीवाद को प्रमोट करना है, कई सारे प्रोविजन बनाए गए। एंड बोला गया है कि जब आप लोग गवर्नमेंट जब भी लॉ बनाए, चाहे वो पार्लियामेंट हो चाहे स्टेट लेजिस्लेचर, तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि ये सारे जो हम आपको डायरेक्टिव प्रिंसिपल दे रहे हैं, सिद्धांत दे रहे हैं, इनको आपने इम्प्लीमेंट करना है। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन ने इसको इन्फोर्सेबल या लीगल या फिर जस्टिसेबल नहीं बनाया। बट ये जस्टिसेबल बन जाते हैं थ्रू आर फॉलोइंग जजमेंट जो इसके बाद आई थी यहाँ पर। यहाँ पे इंपॉर्टेंट जजमेंट्स का मैंने मेंशन किया है। डिटेल में तो हम पॉलिटी में आपने पढ़ा ही होगा इसको। केशवानंदा भारती केस जो है, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि ऐसा कुछ नहीं है, फंडामेंटल राइट्स बड़े हैं या डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स बड़े हैं, ये कोई डिबेट नहीं है। यहाँ पे बेसिकली बात ये है कि जो दोनों के, दोनों जो है वो सेम चीज़ प्रमोट करना चाहते हैं, वो वेलफेयर ऑफ पीपल एंड इसलिए यहाँ पे कोई लड़ाई झगड़ा नहीं है, दोनों की कोई डिसहारमनी नहीं है। एंड सुप्रीम कोर्ट ने एक अच्छी बात यहाँ पे ये बोली कि जो फंडामेंटल राइट्स हैं वो आप तब तक प्रमोट नहीं कर सकते, इंश्योर नहीं कर सकते हो जब तक डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स आप इम्प्लीमेंट ना करो। ये कैसे होगा ये हम आगे डिस्कस करेंगे वन बाय वन। एंड ऐसे ही फिर उसके बाद मिनर्वा मिल केस जो हुआ था उसमें भी यही बात सामने आई थी। वहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स है अगर उसके अगेंस्ट कोई एक्ट बन रहा है तो उस उस लॉ को जो है हम अनरीजनेबल बोल सकते हैं, ठीक है। बट अगर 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 कोई डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स को प्रमोट करने के लिए कोई एक्ट या कोई लॉ बना रहा है तो वो अनरीजनेबल नहीं हो सकता है। बट अगर अगर आप इसके अगेंस्ट काम कर रहे हो, अगर ऐसा कोई एक्ट बना रहे हो जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स के अगेंस्ट जाता है तो वो हम उसे अनरीजनेबल भी करार दे सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको मैंने जनरल ओवरव्यू बता दिया कि हमें डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स की क्यों ज़रूरत है, क्या इंपॉर्टेंस है लेबर लॉ के लिए, बिकॉज कई सारे जो आगे चल के एक्ट बनते हैं वो इन्हीं डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स को प्रमोट करने के लिए जो पार्लियामेंट है वो बनाती है, ठीक है। अब इसमें कौन कौन से एक्ट हमारे कौन कौन से आर्टिकल हैं। पहला आर्टिकल जो इस चीज़ को प्रमोट करता है वो है आर्टिकल 38, जहां पर ये बात करता है कि हमें प्रमोट करना है वेलफेयर ऑफ पीपल, ठीक है, securing and protecting social order, ठीक है। तो अब जो भी सोशल सिचुएशंस हैं, जो भी इनइक्वालिटी है सोसाइटी में, उनको निकाल के, उनको हटा के हमें लोग सोसाइटी में एक सबको एक इक्वल अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करने की बात हो या उनका वेलफेयर करने की बात हो, उस चीज़ को प्रमोट करना है। अब यहाँ पर दूसरी बात जो ये आर्टिकल बोलता है, आर्टिकल 38, ये कहता है mini minimise the inequality of income, ठीक है, कि इनकम की जो इनइक्वालिटी है, जो गरीब और गरीब हो रहा है और अमीर जो अमीर हो रहा है, उस चीज़ को हमें जो है वर्क ठीक करना है, ठीक है। ये सिचुएशन नहीं चलेगा। ये सोशल एक स्टेट को के लिए हमेशा ये उद्देश्य होना चाहिए उसका कि इस तरह की जो इनइक्वालिटी है उस ऐसी सोसाइटी सोसाइटी से निकल जाए, ठीक है। इस तरह की इनइक्वालिटी को हमें निकाल फेंकना है और अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करनी है लोगों को ताकि वो अपना इंडिविजुअली ग्रो कर सके, ठीक है। तो ये आ, जो है डायरेक्टिव प्रिंसिपल में हमारे पास सबसे पहला आर्टिकल है आर्टिकल 38, जो इस चीज़ को प्रमोट करने के लिए बात करता है और हमारे लेबर लॉ से भी लिंक रहता है, ठीक है। इसके बाद हम नेक्स्ट देख लेते हैं।
इसके बाद हम बात करेंगे आर्टिकल 39 की। आर्टिकल 39 जो है वो भी इसको प्रमोट करने की यहाँ पर बेसिकली हमने अपने सेकंड लेक्चर में बात किया था गांधीयन अप्रोच का, जहाँ पे वो बात करते हैं अप्रोच ट्रस्टीशिप की, ठीक है। तो ये बेसिकली उसी गांधीयन अप्रोच को, उसी गांधी जी के उसी सिद्धांत को प्रमोट करने की बात करता है। यहाँ पे ये कहता है कि हमें हर एक को, यहाँ पे हमें आर्टिकल 39 ए में जो बात की गई है वो की गई है adequate means of livelihood provide करना है, ठीक है, कि सबके पास इतनी अपॉर्चुनिटी हो कि वो अपनी खुद का पेट भरने के लिए अपना काम का जो है काम ढूंढ सके, उनको काम मिल सके ताकि वो अपना घर चला सके उसके बेसिस पे, ठीक है। एंड सेकंड इसमें आर्टिकल 39 बी में बात की गई थी ownership and control of material resources, ठीक है। ये हमने गांधी थॉट जब हमने पढ़ा था तो ये चीज़ समझी थी कि गांधी जी प्रमोट करते हैं कि जो ओनर है, जो एम्प्लॉयर है, वो अपने आप को बड़ा आ, अपने फैक्ट्री का मालिक ना समझ के उसके ट्रस्टी समझे अपने आप को, और ये समझे कि जो उसके पास अभी फैक्ट्री है या जो उसके पास रिसोर्सेज हैं, चाहे वो पैसे का रिसोर्स हो, मशीनरी का रिसोर्स हो या और पावर का रिसोर्स हो, वो सबके वेलफेयर के लिए हो, उसमें उसका वेलफेयर भी हो, उसमें उसके लेबर का भी वेलफेयर हो, ठीक है। तो सब साथ चलें, सबका साथ सबका विकास वाली बात यहाँ पर आर्टिकल 39 करता है, ठीक है। अब यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट है, यहाँ मैंने रेड में मार्क किया आर्टिकल 39 डी, यहाँ पर डायरेक्टली लिखा गया। तो अगर हमें एग्जाम में पूछ लें कि कौन सा article equal pay for equal work promote करता है, तो हमने हमारा आंसर होना चाहिए आर्टिकल 39 डी, ठीक है। यहाँ पर डायरेक्टली लिखा गया है कि गवर्नमेंट्स को ऐसे लॉज, ऐसे रेगुलेशंस बनाने चाहिए, ऐसी पॉलिसी बनानी चाहिए कि जो equal pay for equal work को प्रमोट करे, ठीक है, ताकि wages will not be determined on the basis of sex. तो यहाँ पर हमारी जो हम पहले बात कर रहे थे equal pay for equal work की एंड डिस्क्रिमिनेशन ना हो, वो इस चीज़ का ध्यान रखा जाए, वुमेन और मेन की सैलरी में सेम काम की सेम सैलरी उनको मिल सके, सेम काम के सेम पैसे मिल सके, उस चीज़ का ध्यान रखा जाए। ये आर्टिकल इस चीज़ को प्रमोट करता है। एंड साथ ही ये बात करता है कि जो वर्कर्स की हेल्थ है एंड उनका जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है उस पर भी गवर्नमेंट को ध्यान देना है, इस चीज़ ऐसे प्रोविजंस को बनाने हैं ताकि जो जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है, जो डिग्निटी ऑफ लेबर है वो बनी रहे, ठीक है। एंड यहाँ पे और भी प्रोविजन दिए गए हैं regarding childs are given opportunity and facility to develop, ठीक है। तो ये हमारे लेबर लॉ के कॉन्टेक्स्ट में आप इसे भी देख सकते हो। एंड इनको प्रमोट करने के लिए कौन से एक्ट बनाए हैं गवर्नमेंट ने? गवर्नमेंट ने इसको प्रमोट करने के लिए एक इक्वल रेम्यूनरेशन एक्ट बनाया था, जो इस चीज़ को प्रमोट करता है कि equal pay for equal work होना चाहिए, चाहे वो मैन हो वुमेन हो, ठीक है। एंड कोई किसी तरह का इस बेसिस पर डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, चाहे उसकी कास्ट की बेसिस पर या अदरवाइज, इन बेसिस पे आप डिस्क्रिमिनेट नहीं करोगे। अगर सेम काम है तो उसके आप सेम ही उनको रिम्यूनरेशन भी दोगे, ठीक है। ये आर्टिकल 39 यहाँ पर इस चीज़ को प्रमोट करता है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं आर्टिकल 41। अब आर्टिकल 41 मैं आपको डिस्कस करूँ उससे पहले आपको बात करना चाहूँगा मैं यहाँ पे कोरोना वायरस जो पेंडेमिक है इसको कंट्रोल करने के लिए जो गवर्नमेंट ने मेजर्स उठाए। अब फॉर एग्जांपल यहाँ पे गवर्नमेंट ने बोला जो EPFO है, जो EPFO जिस एग्जाम की हम प्रिपरेशन कर रहे हैं, ये आपका यहाँ पर कंट्रीब्यूशन करना पड़ता है एम्प्लॉयज़ को, ठीक है। फॉर एग्जांपल जो एम्प्लॉयज़ हैं वो अपनी सैलरी का 12% और जो एम्प्लॉयर है वो भी 12% अपनी तरफ से कंट्रीब्यूट कर, करता है इस फंड में, ठीक है। तो ये फंड में बेसिकली इनका कंट्रीब्यूशन रहता है कि 12% जो है एम्प्लॉयर देगा और 12% एम्प्लॉय देगा, अपनी सैलरी से, एम्प्लॉय की सैलरी से 12% कटेगा और एम्प्लॉयर को अपनी जेब से देना है, ठीक है। इस फंड में कंट्रीब्यूट करना है और ये फंड EPFO मेंटेन करता है। इस फंड में ये जो प्रोविडेंट फंड है ये इसमें कंट्रीब्यूट होता रहता है दोनों की तरफ से। अब कोरोना पेंडेमिक आने के बाद जो सबसे पहली जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की निर्मला सीतारमण में जो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर हैं, तो उन्होंने सबसे पहला बात बोली, अपनी जो अनाउंसमेंट की उन्होंने ये चीज़ उसमें बोली कि जो फैक्ट्रीज हैं, जो इंडस्ट्रीज हैं, उनको हम इस बात का अब थोड़ा सा छूट देंगे कि जो एम्प्लाई एम्प्लाई ने अपनी सैलरी से 12% देना था, क्योंकि प्रोविजन बना है कि आपको 12% एम्प्लाई की सैलरी से काटना ही है और इस फंड में डालना है, ताकि ये फंड जब उसकी रिटायरमेंट हो या फिर बाद में उसकी जब ज़रूरत हो उसे कभी इस पैसे की, तो इसमें से वो निकाल सके। तो इसमें ये गवर्नमेंट ने बोला बिकॉज अभी सिचुएशन ऐसी है कि सैलरी की सबको ज़रूरत रहेगी, तो हम इंडस्ट्री को भी हेल्प कर देते हैं एंड लोगों को भी हेल्प कर देते हैं कि ये 12% ना जो इंडस्ट्री है बिकॉज उसको भी लॉस होगा, उसका काम बंद है, तो ये 12% उनको नहीं देने की ज़रूरत एंड एम्प्लॉय को भी अपनी सैलरी से 12% कटाने की ज़रूरत नहीं है। ये पूरा का पूरा जो 12% प्लस 12% 24% बनता है, ये गवर्नमेंट खुद बेयर करेगी, यूनियन गवर्नमेंट जो है खुद से बेयर करेगी। मतलब इस फंड में जो ये बारह चौबीस परसेंट का कंट्रीब्यूशन है गवर्नमेंट खुद से दे देगी, ठीक है। लेकिन आप किसी को सैलरी से, किसी को जॉब से या किसी को एम्प्लॉयमेंट से मत निकालो, हम आपको ये रिबेट दे रहे हैं, ठीक है। तब तक के लिए ये तो फॉर द टाइम बीइंग, जब तक ये लॉकडाउन वगैरह का सिचुएशन है, आपको इस चीज़ में हेल्प मिल जाए, ठीक है। तो ये चीज़ें निकल के कहाँ आई, क्यों गवर्नमेंट को करना पड़ा? गवर्नमेंट को से है वो ये भी कह सकते हैं कि हमारा काम नहीं है, इंडस्ट्री और एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय की बात है, गवर्नमेंट या कोई भी लॉ इस चीज़ को मैंडेटरी नहीं करता है। बट जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल है, डीपीएसपी जो है, वो इस चीज़ को प्रमोट करता है कि स्टेट को इस चीज़ का ध्यान रखना है आर्टिकल 41 में कि जो इफ राइट टू वर्क है वो सिक्योर हो सके एंड पब्लिक असिस्टेंस जो है वो भी आपको देनी है इन केस ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट, ठीक है, ओल्ड एज, सिकनेस और डिसेबिलिटी। तो जब ऐसी सिचुएशन में आप कोई वर्कर है तो गवर्नमेंट को जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल है ये इस चीज़ को प्रमोट करता है, गवर्नमेंट को इस चीज़ का ध्यान देना चाहिए कि जो पब्लिक असिस्टेंस है उनको मिल सके। तो ये एक एग्जांपल है पब्लिक गवर्नमेंट असिस्टेंस का, बिकॉज ये अनएम्प्लॉयमेंट जैसी सिचुएशन ना बने या कोई बीमार है ड्यू टू दिस डिजीज तो उसकी सैलरी ना कटे, ठीक है। तो गवर्नमेंट भी इस चीज़ में फिर वर्क करता है, ठीक है। होप इस एग्जांपल से आपको समझ में आ गया होगा आर्टिकल 14 का बेसिकली पर्पस क्या है, ये यहाँ पे क्या काम कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं आर्टिकल 42 की। आ, पहले मैंने आपसे बात किया था मैटरनिटी बेनिफिट अमेंडमेंट एक्ट का, ठीक है, तो वो यहाँ पे हम थोड़ा सा डिटेल में देख लेते हैं। 2017 में गवर्नमेंट ने इस एक्ट में जो है चेंजेस किए थे। अदरवाइज जो ये एक्ट है ये ओल्ड एक्ट है, ये जो है हमारे पास टू नाइनटीन सिक्सटी वन का एक्ट है बेसिकली। ये जो पुराना एक्ट था, एक्ट था मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट का, वो नाइनटीन सिक्सटी वन का है, बट गवर्नमेंट ने इसको 2017 में अमेंड किया एंड इसमें प्रोविजंस वो लेके आए कि जैसे जो पहले जो लीव मिलती थी एक्ट के अंदर वो 12 वीक्स की मिलती थी, ठीक है, 12 वीक्स की मिलती थी, लेकिन गवर्नमेंट ने चेंज करके इसको 26 वीक कर दिया फॉर होम, अगर आपके पहले दो चाइल्ड हैं उनके लिए, पहले दो बच्चों के लिए अगर आप मैटरनिटी लीव ले रहे हो तो वो छब्बीस छब्बीस महीने की मिलेंगी एंड दो बच्चों के बाद आपको जो है बारह महीने बारह वीक्स की मिलेगी, ठीक है। एंड ऐसे ही इसमें एक बड़ा अच्छा और इनोवेटिव एक स्टेप और गवर्नमेंट ने लिया कि अगर आप अडॉप्ट कर रहे हो किसी बच्चे को जो कि तीन साल से कम, तीन, तीन महीने से कम जिसकी एज है, तो वहाँ पर आपको बारह वीक्स का जो है लीव वहाँ पर भी आपको मिलेगा विद पे, ठीक है। तो ये गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों सेक्टर्स पे अप्लाई होगा, दोनों को ये चीज़ देनी है, ठीक है। अब इस एक्ट को जब हम डिटेल में डिस्कस करेंगे तो मैं बाकी प्रोविजंस भी बताऊंगा, ये सब जो यहाँ पे मेंशन है प्रोविजंस, इन सब की हम बात करेंगे इन डिटेल जब ये मैटरनिटी बेनिफिट अमेंडमेंट एक्ट 2017 हम डिस्कस करेंगे। अब ये एक्ट बेसिकली आर्टिकल 42 को प्रमोट करता है, ठीक है। आर्टिकल 42 ऑफ डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में दिया गया है, ठीक है, जहां पर ये आपको मेंशन है upliftment, upliftment of working condition for the working condition for the workers, ठीक है। अब चाहे फैक्ट्री एक्ट या फैक्ट्री सेफ्टी एक्ट के थ्रू आप ये प्रमोट करो, लेकिन आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि वर्कर्स की जो वर्किंग कंडीशन है वहाँ पर वो भी रहे और सूटेबल और ह्यूमन वर्क प्लेस हो, मतलब ऐसा ना हो कि गंदगी वहाँ पर है, सैनिटेशन नहीं है, बाथरूम नहीं है, टॉयलेट्स नहीं है एंड आप बस काम निकलवा रहे हो, कोई आपने वहाँ पे वेंटिलेशन नहीं दे रखी, ठीक है, और वहाँ मजदूर जो है मजबूर मजबूरी में जो है काम कर रहा है, ठीक है। तो ऐसा सिचुएशन नहीं होना चाहिए, इसके ऊपर भी गवर्नमेंट फिर एक्ट्स एंड लेजिस्लेशन बनाता है। एंड यहाँ पे डायरेक्टली जो है मटर्निटी रिलीफ, रिलीफ की बात की गई है, ठीक है। मटर्निटी रिलीफ जो है यहाँ पे डायरेक्टली आर्टिकल 42 में लिखा गया है यहाँ पे आपको लीव्स प्रोवाइड करनी है वुमेन्स को इन केस ऑफ प्रेगनेंसी, ठीक है। तो आर्टिकल जो 1961 में एक्ट के थ्रू बनाया गया था एंड जिसको फर्दर फिर 2017 में अमेंड किया गया। हम इस एक्ट को डिटेल में डिस्कस करेंगे जहाँ पे हमें टॉपिक्स के साथ इसे लिंक करके, ठीक है। तो अभी आप ये समझो कि मैटरनिटी बेनिफिट होगा या ह्यूमन कंडीशन वाली जो बात है, वर्किंग कंडीशन वाली बात है, वो आर्टिकल 42 जो है उसमें कवर होती है कॉन्स्टिट्यूशन के, जो कि पार्ट है डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स और स्टेट पॉलिसी का, ठीक है। आर्टिकल 43 की बात कर लेते हैं। आर्टिकल 43 में हमें कुछ प्रोविजन दिए गए। बेसिकली यहाँ पर जो स्टेट, अगर मैं वर्डिंग इसकी बोलूँ तो इसमें लिखा है all workers agriculture, industry, industrial और other living wages, condition of work ensuring decent standard of life. Decent standard of life means कि अच्छी वर्किंग कंडीशंस हो वहाँ पर। एक जैसे मैं पहले बात कर रहा था कि सैनिटेशन फैसिलिटी, वो सब की बात है यहाँ पे। एंड सिर्फ इस स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग के लिए मेंटेन करने के लिए सिर्फ आप सिर्फ ऐसा नहीं कि आप सैलरी दे रहे हो या अपने अपने अपनी फैक्ट्री में ठीक प्रोविजन रखें, बट आपको और भी चीज़ें ध्यान रखें कि आप उसे वीकली ऑफ देख दे रहे हो, कोई कोई फंक्शन है, कोई कल्चरल एक्टिविटी है, उसके लिए भी उसे समय दे रहे हो, ठीक है। वो सारी कंडीशंस भी आपने बनाई हैं कि वो बाकी चीज़ों को भी इंजॉय कर सके, because that is also important. एक किसी भी इंसान की ओवरऑल प्रगति के लिए ये चीज़ भी मायने रखती है कि उसको सिर्फ नौकरी के अलावा आसपास और भी जो उसकी कल्चरल एक्टिविटी है, जो अपने सोसाइटी में ये और लोगों से इंटरेक्शन है, वो सब वो कर सके, ठीक है। तो ये है आर्टिकल 43 में जिस जो इस चीज़ को प्रमोट करता है, ठीक है। आर्टिकल 43 ए, आर्टिकल 43 ए जो है ये कॉन्स्टिट्यूशन में बाद में ऐड किया गया, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट जो है 19 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू, ठीक है। ये फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट है, 1976 में पास हुआ था। इस एक्ट को आपने पॉलिटी क्लासेस में डिटेल में पढ़ा होगा, बहुत इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट एक्ट है, बड़े सारे इसमें प्रोविजन गवर्नमेंट ने ऐड किए थे इस एक्ट के थ्रू, अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू, ठीक है। अब इसमें से एक बहुत इंपॉर्टेंट एक्ट जो लेबर लॉ के कॉन्टेक्स्ट में, वो यहाँ पे डायरेक्ट वर्डिंग दी गया दिया गया था इस अमेंडमेंट एक्ट में, आर्टिकल 43 ए ऐड करके उसकी में लिखा गया कि securing the participation of worker in management for undergoing establishments, undertakings, establishments और other organisations engage in any industry, ठीक है। अब ये बेसिकली बात की गई है कि जो हमने अपने अप्रोचेस वाले लेक्चर में किया था कि गवर्नमेंट को इस चीज़ को भी इंश्योर करना चाहिए कि जो वर्कर्स की पार्टिसिपेशन है इन मैनेजमेंट, ठीक है, वो भी प्रमोट हो सके, वो बढ़ानी है, because worker को एक काइंड ऑफ एक वो सिर्फ अपने आप को ले, एक हायर्ड लेबर या एक दिहाड़ीदार मजदूर ना सम, ना समझ के, एक वर्कर ना समझ के अपने आप को पार्टनर समझे उस फैक्ट्री की या उस इंडस्ट्री की ग्रोथ में, ठीक है। तो मैनेजमेंट के साथ हाथ मिला के वो काम करे ताकि दोनों का ग्रोथ हो सके, ठीक है, पूरी इंडस्ट्री की ग्रोथ होगी तो सबका साथ सबका विकास वाली जो ये बात है वो अप्लाई होगी। अब इसको अगर हम एक्ट में देखें कि कहाँ पे कौन सा एक्ट इस चीज़ को प्रमोट करता है, तो जो इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट है 1947 में जो बना था, वो इस चीज़ को पहले से ही ध्यान में रख के बनाया गया था कि हमें जो है वर्कर की पार्टिसिपेशन को मैनेजमेंट के लेवल पे प्रमोट करना है। एंड उसके लिए उन्होंने इस एक्ट में लिखा था वर्कर्स कमेटी बनने चाहिए ताकि जहाँ जो वर्कर्स हैं कई सारे कमेटीज़ के थ्रू वो मैनेजमेंट में पार्टिसिपेट कर सकें, ठीक है, चाहे वो कैंटीन कैंटीन की मैनेजमेंट कमेटी हो, ठीक है, या फिर वो सेफ्टी कमेटी हो, ठीक है, इस तरह के अलग अलग प्रोविजंस के थ्रू कमेटीज़ के थ्रू वर्कर्स की जो है पार्टिसिपेशन वो मैनेजमेंट में रहे। अब जिस एक्ट, जब हम इस इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट को डिटेल में करेंगे तो मैं और आपको इसमें बताऊंगा, ठीक है। बेसिकली ये आपको एक एग्जांपल है कि कैसे आर्टिकल 43 ए को हम प्रमोट करते हैं इस एक्ट के थ्रू, ठीक है, क्लियर हो गया ये। नेक्स्ट चलते हैं फिर हम नेक्स्ट अपने आर्टिकल पे। यहाँ पे बेसिकली देखो जो है हमारे पास अब जो है ये आ गया हमारे पास फोर्थ पार्ट। अभी फोर्थ पार्ट बेसिकली है सेवन्थ शेड्यूल। पहले हम प्रेम्बल की बात कर चुके हैं, हम बात कर चुके हैं हमारे फंडामेंटल राइट्स की, डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स की, जो कि लेबर लॉ से रिलेटेड है, ठीक है, वो तीन पार्ट हो गए। फोर्थ पार्ट पे अब हम आ गए सेवन शेड्यूल पे, जो कि है आपका आर्टिकल 246, ठीक है। अब यहाँ पे बेसिकली क्या है कि जो हम अगर डिस्कस करें लेबर लॉ के कॉन्टेक्स्ट में, तो अदर बड़े सारे अलग अलग इंडस्ट्रीज हैं, लॉज हैं, एक्ट्स हैं या फिर पावर्स हैं जो स्टेट गवर्नमेंट में, सेंट्रल गवर्नमेंट में डिवाइड की गई हैं कि जिसपे वो इंडिविजुअली लॉ बना सकते हैं, और कुछ ऐसे एरियाज हैं, कुछ ऐसी फील्ड्स हैं जो जिनको दोनों के लिए रखा गया कि जहाँ जिसपे यूनियन भी गवर्नमेंट भी लॉ बना सकती है, सेंट्रल गवर्नमेंट भी लॉ बना सकती है और स्टेट गवर्नमेंट भी बना सकती है। ये सब क्यों किया गया वो सब कुछ आप अपनी पॉलिटी क्लास में ही करेंगे, आ, कर चुके होंगे, अगर नहीं किया तो वो वीडियो एक बार देख लीजिएगा पॉलिटी वाले। यहाँ पे मैं बात करूँ उन स्पेसिफिकली इस यूनियन लिस्ट और स्टेट लिस्ट या फिर कॉन्करेंट लिस्ट की, जहाँ पर स्पेसिफिकली लेबर लॉ की बात की गई है या फिर जो हम लेबर लॉ के कॉन्टेक्स्ट में देख सकते हैं। यहाँ पे लिस्ट में अगर आप एंट्री नंबर 55 देखोगे, ठीक है, तो वहाँ पे ये बात है regulation of labour and safety in mines और ऑयल फील्ड्स, ठीक है। तो ये जो माइंस और लेबर ऑयल फील्ड जो है, इसमें जो रेगुलेशन करना है labour laws का और उनकी सेफ्टी के लिए जो प्रोविजन बनेगी, उनके लिए जो रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाने, वो रूल्स एंड रेगुलेशन बनाने की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो सेंट्रल गवर्नमेंट की होगी, ठीक है। ये इस, इस टेबल को बड़े ध्यान से देखिएगा बिकॉज ये एग्जाम में पूछ लेते हैं एंड बड़े सारे आंसर हम इन सिर्फ जो यहाँ पे छः हमें एंट्री दी गई है, यूनियन में तीन एंट्री यहाँ पे मैंने रखी है, एक दो तीन, एंड तीन जो है कॉन्करेंट लिस्ट से रखी है। तो इन छः एंट्री के बेसिस हम बड़े सारे यूपीएससी के क्वेश्चन जो है EPFO के वो सॉल्व कर सकते हैं। तो उसको बड़े ध्यान से देखना है। यूनियन लिस्ट में क्या क्या है, माइनिंग और ऑयल फ़ील्ड से रिलेटेड जो भी रेगुलेशंस हैं वो यहाँ पर आते हैं, ठीक है। एंड uh, उसके बाद इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट, वो इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट जहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट की यूनियंस इन्वॉल्व हो, ठीक है, वो इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट जो है उनके लिए रूल्स एंड रेगुलेशंस जो बनेंगे अंडर the century 61, ठीक है, वो जो है सेंट्रल गवर्नमेंट बनाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली डिस्ट्रीब्यूशन है कि कौन किस चीज़ पे लॉ बना सकता है, ठीक है, और कैसे काम करेगा। इसके बाद एंट्री 65 है जो कि बात करती है यूनियन एजेंसीज एंड इंस्टीट्यूशंस की, मतलब जो भी यूनियन गवर्नमेंट हो गया या फिर और उनके इंस्टीट्यूशंस हो गए, वहाँ पे जो वोकेशनल ट्रेनिंग देनी है या टेक्निकल ट्रेनिंग देनी है उसके रिगार्डिंग जो रूल्स एंड रेगुलेशंस बनेंगे वो भी सेंट्रल गवर्नमेंट बनाएगी, ठीक है। बिकॉज ये यूनियन एजेंसीज हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट की एजेंसीज हैं, तो ऑब्वियस है यहाँ पे जो जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन बनने चाहिए इनकी ट्रेनिंग वगैरह के लिए, चाहे गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ की ट्रेनिंग हो या फिर पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग जो गवर्नमेंट की कंपनीज हैं वहाँ पर अगर कुछ ट्रेनिंग वगैरह की बात करनी है या देनी है तो उसके जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं वो भी सेंट्रल गवर्नमेंट बनाएगा, ठीक है। क्लियर हो गया। ये सारे आप ध्यान से देखिएगा और जो भी चैट बॉक्स में मुझे बताते रहिएगा कुछ भी क्वेरी कंसर्न है मैं उनका आंसर करता रहूँगा आपको, ठीक है। तो ये यहाँ पे है मेन। एंड uh, इसके बाद uh, हम कॉन्करेंट लिस्ट की बात कर लेते हैं। कॉन्करेंट लिस्ट बेसिकली वो है जहाँ पे सेंटर और स्टेट दोनों ही रूल्स बना सकते हैं, ठीक है। बट अगर सेंटर ने कुछ रूल बना दिया तो वो उनका रूल एप्लीकेबल होगा, सेंटर को अपने अकॉर्डिंगली उसको चेंजेस करने पड़ेंगे, ठीक है, या अदरवाइज जब तक सेंटर नहीं बनाता तब तक स्टेट के रूल्स चलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर तीन एंट्रीज हैं। एंट्री 22 यहाँ पे trade unions and trade unions, industrial and labour dispute की बात की गई है, ठीक है। तो इसके रिगार्डिंग जो भी स्टेट लेवल पे चेंजेस करने हैं वो किए जा सकते हैं स्टेट्स के थ्रू, बिकॉज ये uh, जो है कॉन्करेंट लिस्ट में है, तो स्टेट्स अगर चाहें तो इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट जो है, ऐसे इस तरह के जो एक्ट्स हैं उनमें अपने लेवल पे स्टेट लेवल पे भी चेंजेस कर सकते हैं, ठीक है। ये सब हम करेंगे डिटेल में जब क्लास इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट पढ़ेंगे, ठीक है। एंड दूसरा यहाँ पर है एंट्री 23 जहाँ पे बात की गई है social security, insurance, employment and unemployment. अब यहाँ पे कॉन्करेंट लिस्ट में रखा गया है कि जो स्टेट्स हैं उनको या सेंट्रल गवर्नमेंट जो है इन चीज़ों को रेगुलेट करने के लिए भी रूल्स एंड रेगुलेशन बना सकते हैं, चाहे वो सोशल सिक्योरिटी प्रोवाइड करने की बात हो, इंश्योरेंस प्रोवाइड करने की बात हो, ठीक है, चाहे EPFO के थ्रू प्रोविडेंट फंड प्रोवाइड करने की बात हो, उस पर सेंटर और स्टेट दोनों ही प्रोविजन बना सकते हैं। बट यहाँ पे क्योंकि सेंटर ने लॉ बना दिया है तो सेंट्रल रूल्स चलते हैं, ठीक है। स्टेट अपने लेवल पे भी चेंजेस कर सकते हैं, दे आर बिकॉज ये कॉन्करेंट लिस्ट में है तो वो अपने लेवल पे भी चेंजेस इसमें कर सकते हैं, ठीक है। बस वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं करना चाहिए सेंटर के रूल से। उसके बाद आर्टिकल एंट्री 24 है यहाँ पर, जो कि वेलफेयर Welfare of labour including condition of work, provident fund, employers inability, old age pension, इन सब की बात करती है, मैटरनिटी बेनिफिट। अब ये सब कुछ देखो, इस पे प्रोविडेंट फंड पे EPFO का प्रोविजन है, मैटरनिटी लीव का हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, ये सेंट्रल गवर्नमेंट ने ऑलरेडी इन पे रूल्स बना दिए तो that will be applicable accordingly, but otherwise ये है कॉन्करेंट लिस्ट में रखा गया है, तो दोनों ही इस पे रूल्स बना सकते हैं। EPFO के एग्जाम में हमें पूछ लिया जाता है कि कौन से एक्ट के आ, कौन से जो पावर्स हैं वो स्टेट गवर्नमेंट के पास आती हैं, कौन सी सेंटर के पास आती हैं एंड कौन सी कॉन्करेंट लिस्ट में है, ठीक है। तो वो क्वेश्चंस की भी हम प्रैक्टिस करेंगे इस वीडियो में एंड में, ठीक है। तब तक के लिए आप ये टेबल समझ लीजिए और जो हैंड आउट मैंने दिया उसको ज़रूर पढ़ लीजिएगा, ताकि आपको जो मैंने चीज़ें समझाई हैं वो एंड ऑफ लेक्चर आप पढ़ के और क्लियरली समझ सको, ठीक है। चलिए फिर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेते हैं ताकि आपको भी हेल्प हो जाए ये समझने में कि किस तरह के क्वेश्चंस यहाँ पर आ रहे हैं एंड यूपीएससी में किस तरह के आते हैं और जो अभी तक आपने इस वीडियो में समझा पढ़ा उसमें आपकी क्या अंडरस्टैंडिंग रही है, ठीक है। चलिए फिर फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, इजी से स्टार्ट करते हैं, ये बड़ा इजी है स्टार्ट है। अगर आपने फर्स्ट फर्स्ट स्लाइड ही देखा हो हमारा वो त्रिमूर्ति वाला, तो वहीं से आप समझ जाएंगे इसका आंसर, ठीक है। Under which segment of the Indian constitution labour policy is designed, ठीक है। तो इसका मैं डायरेक्टली आंसर पे आता हूँ। हमने अपना फर्स्ट स्लाइड में देख लिया था, प्रेम्बल से जो है लेबर पॉलिसी को बनाने के लिए हमें डिजाइन करने के लिए हेल्प मिलती है, एक इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन क्या बोलना चाहता है वो मिल जाता है वहाँ से, and fundamental rights and directive principle से ही मिलता है। तो one two three is the correct answer, B is the correct answer, ठीक है। आप, आप लोग भी अपना फटाफट आंसर बताते रहिए चैट बॉक्स में, मैं देख रहा हूँ कि कौन सा आप लोग कौन सा स्टूडेंट क्या रिप्लाई कर रहा है इसमें। क्वेश्चन नंबर टू देख लेते हैं। Which of the following statement about workers participation in management in India is not true, ठीक है। बेसिकली हमसे इनकरेक्ट पूछा है यहाँ से। अब यहाँ पर हम यूज करेंगे हमारा एलिमिनेशन वाला मेथड, ठीक है। अब आपने देखा था कि वर्कर पार्टिसिपेशन जो है वो हमारे डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में मेंशन किया गया था, ठीक है। सो हमारे पास यहाँ पे क्या क्या ऑप्शन देंगे, it is part of twenty point programme, economic programme. अब ये अगर हमें नहीं भी पता, अभी हम हमने इस लेक्चर में इसका नाम नहीं लिया था, बट हम इसे एलिमिनेशन से निकालेंगे इस आंसर को, ठीक है। तो हमने देखा था कि हमने डायरेक्टिव प्रिंसिपल डीपीएसपी में इसकी बात की थी, ठीक है। तो ये तो इनकरेक्ट नहीं है, ये करेक्ट है हमारा, तो ये हमारा आंसर नहीं हो सकता। इसके बाद it is made a constitutional provision under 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 forty second amendment act, ये भी हमने देखा था कि ये करेक्ट है। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के अंदर हमने वर्कर्स पार्टिसिपेशन जो है अंडर आर्टिकल फोर्टी थ्री ए जो है हमने इस चीज़ को ऐड किया था कि वर्कर्स की पार्टिसिपेशन होनी चाहिए इंडस्ट्री में, ठीक है, या फैक्ट्रीज वगैरह के मैनेजमेंट में, तो ये भी ठीक है हमारा। It is a justiciable right of the worker. यहाँ पे कई स्टूडेंट्स गलती कर जाते हैं, कंफ्यूज कर जाते हैं। अब दो को दो चीज़ें, अगर हमारा डायरेक्टिव प्रिंसिपल वाला स्टेटमेंट जो कि हमें पता है करेक्ट है, अगर ये करेक्ट है तो डेफिनेटली जो ये है जस्टिसेबल राइट वाला, ये यहाँ पे करेक्ट नहीं होगा, ठीक है। अदरवाइज देखो होता क्या है कि जस्टिसेबल राइट हमने देखा था फंडामेंटल राइट जो है वो जस्टिसेबल राइट है, इनके लिए आप कोर्ट जा सकते हो। ऐसे ही अगर आप कोई एक्ट के अंडर आपको कुछ राइट्स मिले तो उनको हम लीगल राइट्स बोलते हैं, ठीक है, इनके लिए भी आप कोर्ट जा सकते हो, ठीक है। तो उससे कंफ्यूज नहीं होना, आप स्टेटमेंट देखो यहाँ पे हमें बोला गया डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स अगर हमने चूज कर लिया है कि ये करेक्ट है तो ये भी हमारा जो है फिर ये दोनों करेक्ट नहीं हो सकता, बिकॉज डीपीएसपी जो है आप लोगों को मैं, मैंने बताया था कि ये नॉन जस्टिसेबल है, ठीक है। तो ये हमारे दोनों ही यहाँ पे करेक्ट नहीं हो सकते, यहाँ पे ये फिर इनकरेक्ट है हमारा आंसर, ठीक है। तो फिर डी हमारा आंसर रहेगा इसमें, डी स्टेटमेंट जो है वो इनकरेक्ट है और हमसे इनकरेक्ट ही पूछा है, तो डी इज आवर आंसर, ठीक है। होप आप लोग को भी आंसर ठीक कर रहे हैं, जिनकी मिस्टेक हो रही है वो एक बार हैंड आउट जरूर पढ़िएगा उस टेक्स्ट पे जाके आपको क्लैरिटी मिल जाएगी। क्वेश्चन नंबर थ्री पे आ जाते हैं। Question number three, the constitution of India upheld the principle of freedom of association as a fundamental right enumerated by ILO means International Labour Organization Convention. अब कई स्टूडेंट्स को होगा कि अभी हमने इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन नहीं पढ़ा है तो इसका आंसर कैसे करेंगे, बट देखो जितना पढ़ा है हम उसी से बड़े इजीली निकाल सकते हैं। हमने ये चीज़ डिस्कस की थी freedom of to form association, ठीक है, वहाँ पे हमने ये चीज़ देखी थी कि एसोसिएशन बनाने का राइट हमें मिलता है एंड हमने इसके लिए अलग से ऑलरेडी uh, हमारे पास एक एक्ट भी बना हुआ है, ट्रेड यूनियन एक्ट भी हमारे पास बना हुआ था इसके लिए, ठीक है। तो यहाँ पे हमने डायरेक्टली देख लेना आर्टिकल नाइनटीन सी में जो है ये चीज़ मेंशन की गई थी, ये फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन बनाने की बात जो है वो यहाँ पे दिया गया था, ठीक है। चलिए आप लोगों अभी ठीक परफॉर्म कर रहे हो, अच्छे आंसर आप लोगों के आ रहे हैं एंड आगे भी आंसर आप दे, आप लोगों ने देना है। क्वेश्चन नंबर फोर पे आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, अब ये थोड़ा सा इनडायरेक्ट क्वेश्चन है, यहाँ भी एलिमिनेशन का मेथड यूज करो और इसका आंसर निकालो, ठीक है। जो इन्फॉर्मेशन आपको ऑलरेडी इस लेक्चर से मिल चुकी है उसी से हमने आंसर निकालना है। Which of the following the state legislature on on which of the following state legislature has exclusive power. अब मैंने जो आपको करवाया अभी तक वो मैंने कराया आपको यूनियन लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट, ठीक है। मैंने आपको स्टेट लिस्ट नहीं कराया, क्यों नहीं कराया वो अभी देख लेते हैं, बिकॉज यहाँ पे हमारे पास तीन तीन प्रोविजंस ही थे। अब इन्हीं तीन प्रोविजंस के बेसिस पे हम इसको हमेशा निकाल सकते हैं। स्टेट लिस्ट में अगर मैं सारे कराना चाहूँगा तो बहुत लिस्ट है, वो बहुत कुछ दिया उसमें, हमें उसमें जाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। अदरवाइज मैं आपको आगे इसका एक डॉक्यूमेंट इसके लिए भी दूंगा ताकि आप पढ़ लो इन्हें, इन्हें भी, बिकॉज कई स्टूडेंट्स को होता है कि हमें डिटेल में देखना है, ठीक है, तो वो आप उनके लिए मैं प्रोवाइड कर दूंगा, बट बाकियों के लिए ज़रूरत नहीं है, हमें जितना एग्जाम के लिए चाहिए उतना यहीं से हो जाएगा। देखो क्या है इसमें, एलिमिनेट करो। हमने किस चीज़ चीज़ की बात कर ली थी, हमने देखा था वोकेशनल और टेक्निकल ट्रेनिंग ऑफ वर्कर जो है ये हमें यूनियन लिस्ट में था, ठीक है, तो ये आंसर नहीं हो सकता। Participation in international association, international association में अगर पार्टिसिपेशन देनी है तो हमने ये चीज़ देखी हुई है ऑलरेडी कि ये सेंट्रल लेवल पे ही आ, काम होगा, यूनियन गवर्नमेंट की तरफ से, सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से ही पार्टिसिपेशन होगा इंटरनेशनल एसोसिएशन में, ठीक है। उसके बाद डी, तो ये भी नहीं होगा हमारा C answer. And D social security and social assistance, अब ये हमने देखा था हमारी कॉन्करेंट लिस्ट का पार्ट था, ठीक है, उसमें दिया हुआ था ना, ठीक है, तो ये भी नहीं हो सकता हमारा, तो D will also be not here. Shop and commercial establishment, तो यही एक बचा है एंड यही हमारा आंसर है जो कि स्टेट के अंदर, अंदर आता है। ये एक्ट में भी एक कवर्ड है, वो एक्ट भी हम करेंगे कवर अप बिकॉज कई बार ये न्यूज़ में रहता है, बिकॉज कई सारी स्टेट्स अब ट्वेंटी फोर आवर्स ओपन करना चाह रही हैं अपने जो शॉप्स वगैरह, तो न्यूज़ में रहता है, इस एक्ट को भी हम कवर अप करेंगे, ठीक है। तो this is how you can easily get your answer by by only knowing only this six entries, ठीक है। ये छह एंट्रीज आपने उस टेबल में देख ली हैं तो बड़े आराम से निकल जाएगा आंसर। अब मैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन दूंगा प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन से, एंड फिर मैं देखता हूँ कि आप लोग एलिमिनेशन से कैसे उसे सॉल्व करते हो। ये 2017 का पेपर है, ठीक है। अब यहाँ पर हमें participation of worker in industries पूछा गया था, कौन से एक्ट के अंडर आता है, ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। इसका बी आंसर था आर्टिकल 43 ए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अब यहाँ पे 2017 का अब ये वाला फिर से हमें स्टेट लिस्ट दी गई है एंड हमसे पूछा गया which one of the following comes under the state list under the seventh schedule of the constitution, ठीक है। अब हमें फिर से एलिमिनेशन अपना यूज करना है एंड आंसर करना है। अपना एलिमिनेशन का मेथड यूज करो और इसका आंसर करो। यहाँ पे फर्स्ट स्टेटमेंट है relief of the disabled and unemployed, ये किस में था हमारे पास? ये हमारे पास था कॉन्करेंट लिस्ट में, ठीक है। Next regulation of labour and safety in mines, ये किस में था? माइंस की बात कहाँ पे थी हमारे पास? वो थी हमारे पास स्टेट सॉरी यूनियन लिस्ट में, ठीक है। तो ये भी नहीं हो सकता यहाँ पे, ये भी क्रॉस है, ये भी क्रॉस है। देन थर्ड सी देख लेते हैं, regulation and control of manufacture and supply and distribution of salt, इसको इसके बारे में अभी नहीं पता, हम इसे छोड़ देंगे, ठीक है। डी देख लेते हैं, social security and social insurance, ये हमें पता है, ये था हमारा कॉन्करेंट लिस्ट में, ठीक है। तो दिस इज अगेन हमने एलिमिनेशन से बड़े इजीली निकाल लिया, हमारे पास तीनों ये क्रॉस हो गए, एक हमारे पास बचा है and this is your answer, ठीक है। तो अगर आपको स्टेट लिस्ट बहुत डिटेल में नहीं पता तो दिस इज हाउ मैं बेसिकली आपको टेक्निक दे रहा हूँ कैसे आप आंसर इजिली निकाल सकते हैं अगर आपको इन चीज़ों के बारे में सारी स्टेट लिस्ट या सब कुछ आपने याद नहीं भी की हुई, ठीक है। तो इस this is how you we can answer the questions. And आज के लेक्चर में हमने सारा ही कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन कवर अप कर लिया है। हैंड आउट जो है वो सक्सेस स्ट्रीट टेलीग्राम चैनल पे आपको मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड करके एक बार पढ़ लीजिएगा। एंड अभी भी कई स्टूडेंट्स का क्वेरी आ रहा है कि सर हिंदी में आप पीडीएफ दे दो। देखो अभी लॉकडाउन खत्म होने दो, आई विल ट्राई कि मैं आपको जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो कन्वर्ट करके हिंदी में भी प्रोवाइड कर दूँ, ठीक है। तो this is this is all about this lecture and thank you for so much for being here and continuously आप लोग सपोर्ट भी कर रहे हैं इन लेक्चर्स को। अभी हमेशा रिक्वेस्ट करूँगा लाइव देखना है इन लेक्चर को, ताकि आप साथ के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी कर सकें। एंड जो नेक्स्ट हमारा टॉपिक रहेगा इस वीडियो में that will be trade union. बहुत इंपॉर्टेंट क्लास होगा ये, ठीक है। क्लास अब हमारे थोड़े से लंबे होने शुरू होंगे, but you need to be there in the class so that हम आपके जो भी लाइव चैट में डाउट्स क्वेरीज हैं वो वहीं पर रिजॉल्व कर सकें, ठीक है। तो till then thank you so much and take care and respect the provisions which are which government is giving you regarding the lockdown.